नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। और आज का हमारा टॉपिक है nationalsafetyday. इसको सेफ्टी वीक भी कहते हैं। ये क्यों मनाया जाता है, इसकी शुरुआत कब हुई और इस साल का Theme क्या है और इसका इतिहास क्या है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम जानेंगे एक शॉर्ट वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। भारत में हर साल 4 March को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य दुर्घटनाओं को रोकने के लिए किए जाने वाले सुरक्षा उपायों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस को अब पूरे एक सप्ताह तक मनाया जाने लगा है। इस बार राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 March से 10 March तक मनाया जाएगा। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस का Theme, हर साल राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के लिए नई Theme होती है। इस बार की Theme है focus on safety leadership for ESG excellence, यानी कि ईएसजी उत्कृष्टता के लिए सुरक्षा नेतृत्व पर ध्यान दें। अब आइए जान लेते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस का इतिहास। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस की स्थापना 1972 में पहली बार 4 March को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया था। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद राष्ट्रीय स्तर पर नॉन प्रॉफिट, स्व वित्त पोषक और त्रिपक्षीय एपेक्स बॉडी है। इसे भारत सरकार श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा 4 March 1965 को सुरक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण पर एक स्वैच्छिक आंदोलन को उत्पन्न करने और विकसित करने के लिए स्थापित किया गया था। तो आखिर क्यों मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस? राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के दौरान औद्योगिक दुर्घटनाएं यानी कि इंडस्ट्रियल जो एक्सीडेंट है, इसके बचाव के तरीकों के प्रति लोगों को जागरूक करते हैं। इसके लिए कई प्रकार के कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इस राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस पर उन हजारों सिपाहियों के लिए भी समर्पित है जो अपनी जान खतरे में डालकर देश की सुरक्षा के लिए सीमाओं पर तैनात रहते हैं। तो पिछले सालों का Theme क्या था? 2024 का अभी का देखें तो focus on safety leadership for ESG excellence, 23 का था our M zero harm, 22 का था nurture young mind develop safety culture, 2021 का था learn from disaster and prepare for safe future, 2020 का था enhance health and safety performance by use of advance technology, और 19 का था cultivate and sustain a safety culture for building nation, और 18 का था reinforce positive behaviour at work place to realise safety and health goal. तो ये सब था, लेकिन इस बार जो है ईएसजी ये तीन चीज़ें इंक्लूड की है जो कि काफ़ी एक बड़ा एरिया कवर करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इस वर्ष का Theme है 2024 का focus on safety leadership for ESG excellence, यानी कि ईएसजी उत्कृष्टता के लिए सुरक्षा नेतृत्व पर ध्यान दें। अगर इसको ध्यान से समझे तो इसका मतलब ये हो रहा है कि ईएसजी एक्सेलेंस, ईएसजी को अच्छा करने के लिए कैसे सेफ्टी लीडरशिप पे हम ध्यान दें, कैसे सेफ्टी लीडरशिप को और अच्छे से करें ताकि ईएसजी अच्छा हो। तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि ईएसजी होता क्या है।
तो आइए समझते हैं। ईएसजी का मतलब है एनवायरनमेंटल, सोशल एंड गवर्नेंस। ये तीन चीज़ों से मिलके बनता है, यानी कि ये तीनों चीज़ों को अच्छा करना है। इन्वायरमेंटल में क्या क्या चीज़ें आती हैं? एक तो जो क्लाइमेट चेंज होता है, अपने यहाँ जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है या जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ये सब उसमें कवर करेंगे। नेचुरल रिसोर्स जो हमारे हैं, जो भी कोयले या जो भी हमारे रिसोर्स हैं जो नेचुरली मिलते हैं। पॉल्यूशन एंड वेस्ट है, कामों से वेस्ट निकलता है जिससे पॉल्यूशन फैलता है। बायोडाइवर्सिटी, यानी कि इस दुनिया में हर हर एक तरह के जीव रहते हैं, उन सबको लेके चलना है। और सोशल की अगर बात करें तो ह्यूमन राइट्स है, हर आदमी का एक अधिकार है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। सप्लाई चेन स्टैंडर्ड है, यानी कि हमारे कंपनी से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है उसको अच्छा करने के लिए। लेबर मैनेजमेंट के लिए। हेल्थ एंड सेफ्टी है, यानी कि देखो इसमें एक पार्ट आ गया health and safety. Human capital development है, यानी केवल आदमी को काम ही नहीं करवाना है, उसको ट्रेनिंग देके उसकी कॉम्पिटेंसी बिल्ड करनी है, डेवलप करनी है, जिससे वो हमारे लिए। कॉरपोरेट गवर्नेंस, यानी कि हमारे जो कॉरपोरेट के नियम हैं वो ट्रांसपेरेंट होने चाहिए, सबके लिए एक जैसी होनी चाहिए। करप्शन और इनस्टेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। एग्जीक्यूटिव पे है। बोर्ड डाइवर्सिटी है, यानी कि हमारे बोर्ड वगैरह में डाइवर्स नेचर के लोग हों, यानी कि मेल भी हो फीमेल भी हो, हर ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहे हों। बिजनेस इथिक हो, यानी कि एक नीति के अनुसार काम करे जो भी हमने बनाया है। तो ये सारे तीनों चीज़ों को लेके इस बार चलना है। तो आखिर सेफ्टी लीडरशिप को अच्छा कैसे कर सकते हैं? तो सेफ्टी लीडरशिप को अच्छा करने का तरीका है, एक तो जो है setting the tone from the top, यानी कि टॉप मैनेजमेंट का कमिटमेंट होना चाहिए ईएसजी को अच्छा करने के लिए, अदरवाइज़ नहीं होगा। दूसरा जो है integration of safety into ESG strategy. Safety को ईएसजी स्ट्रेटजी में इंक्लूड कर देंगे तो ये सब एक साथ होगा। ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेशन होना चाहिए, यानी कोई किसी तरह का हिडन कम्युनिकेशन नहीं हो, पूरी तरह से क्लियर कम्युनिकेशन हो। और साथ में एम्पावरिंग एम्प्लॉय, एम्प्लॉय को आप एम्पावर करो कि वो कुछ कर पाए। कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट करना है, अकाउंटेबिलिटी सेट करना है, जिससे कि वो हर एक आदमी किसी काम करने के लिए जो जिम्मेदार है वो उसको करे। और collaboration and stakeholder engagement, जो सबकी कोलैबोरेशन होनी चाहिए, साझा जिम्मेदारी तय होनी है, साझा सब मिलके काम करना है। स्टेक होल्डर इंगेजमेंट, जितने भी हमारे स्टेक होल्डर कंपनी के हैं, जो इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं, वो सारे लोग जो है इंगेजमेंट करना है ईएसजी को इन्हेंस करने के लिए। इनोवेशन, नई नई आइडिया आनी है, जिससे क्या होगा, ईएसजी और एक्सेलेंस होगा। रिकॉग्निशन एंड रिवार्ड देना है, जो लोग अच्छा कर रहे हैं उनको हम रिवार्ड देंगे, रिकॉग्निशन देंगे, जिससे वो और मोटिवेट होंगे और अच्छा करेंगे। और इसके इम्पैक्ट को भी मेजर करना है, जिससे कि हम आने वाले समय में और अच्छा कर पाएँ। तो I hope जो है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जिससे उनका भी नॉलेज बढ़े। तो मिलते हैं अगले ऐसे ही वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.